चलिए अगले कोशन, कोशन नमबर 2 को सॉल्व करते हैं, ये भी कोशन नमबर 1 की तरह ही है, तो देखे, 1 by 1 इसमें भी कई सारी प्रॉलम्स दे रखी है, हम इनको भी सॉल्व करते हुए चलते हैं, तो प्रॉलम नमबर 1 है महाँ पस, साइन, साइन, धिगरी उपाँ, कोज फॉली स्कूर्व optimal निम добав झिपडिकर हम इनको जुड को संव्व करना है, तो ये से प्रॉविस कोशन में अपने स्वार्व किया ता व्यसी ही हमको करना है, तो हम नमेटर रिखी को भी सॉल्व प्रॉंग चैंज Commissioner करना है, तो साइन डिय 9 को हम लिख सकते है 90 minus 41 right upon cos of 41 plus of यहाँ पर हम चलो denominator को change कर लेते हैं तो cos 41 को as it is रहने दिया sin 49 को again हम लिख सकते है 90 minus 41 का whole square अब numerator denominator किसी को भी एक को change कर सकते हो तो sin 90 minus theta अभी हमने solve किया रहा sin 90 minus theta होता है cos of theta theta के place पर value है 41 upon cos 41 का whole square plus of cos of 41 sin 90 minus theta होता है cos theta theta के plus value है 41 का whole square यहाँ पास में cancel out हुए यहाँ बचा 1 का square plus of 1 का square 1 का square 1 plus of 1 equal to answer आगे हमारा 2 okay clear है देखिए इसी की second problem है हमारा पास cos 48 degree minus of sin 42 degree okay तो देखिए solve करने से पहले आप इन दोनों angle को आपस match कर लिए 48 plus 42 जो की हो जाएगा 90 okay तो देखिए हम cos को convert कर सकते हैं sign में sign को convert कर सकते हैं cos में और दोनों ही same हो जाएंगे और आपस में cancel out होके answer हो जाएगा 0 चलिए आगे फिर भी solve कर लेते हैं तो दोनों में से किसी एक function को change कर रहें तो हम 48 को लिख सकते हैं 90 माइनस 48 जो की हो जाएगा 42 माइनस of sin 42 इसको आज़री जरने दिया तो यह हो गया sign of 42 minus of sin 42 दोनों आपस में cancel result आगे हमारा 0 तो इस टाइप की जो सारी problem से बहुत easy है सिंपल हमको complementary angle यूज करके trigonometric functions को change करना है और then simple solve करना है चलिए यसी की next problem भी solve करते हैं चलिए problem number third को solve करते हैं बहुत आसान है ये भी same हमको करना किया है दोनों angle को check किया sum इनका 90 आ रहा है okay तो दोनों में से किसी एक को change कर दो जैसे numerator को change करते हैं तो यह होगा cot of 40 को हम लिख सकते है 90 minus denominator का angle बता देगा कितना 50 upon denominator as it is a 10 of 50 degree minus 1 upon 2 यहाँ पर भी numerator ही change कर लेते हैं cos of 35 को हम लिख सकते है 90 minus denominator बताएगा कितना 55 okay upon sin of 55 अब यह हो गया cot 90 minus theta होता है tan theta theta प्रेसिपे value है 50 degree upon tan 50 degree minus of 1 upon 2 cos 90 minus theta होता है sin theta theta प्रेसिपे value 55 upon sin 55 okay यह cancel यह भी cancel तो बचा हम आपास 1 minus 1 upon 2 into 1 तो 1 upon 2 ही बचेगा या two two's are one minus one one upon two यह इसका answer हुआ चलिए अगरी problem को दिखते है problem number fourth यह भी बहुत आसार है simple मैं इसको mental calculate करके बताता हूँ sin 27 को हम change करके लिख सकते है 90 minus 63 तो sin 27 जो कि हम लिख रहे है 27 को 90 minus 63 sin 90 minus 63 हो जाएगा cos 63 यह हो जाएगा cos 63 upon नीचे दिनोमेटर में आजड़ीज है हमाँ पास 1 cos 63 ऐसे ही रहने दिया का whole square minus of same इसको भी 63 को हम लिख सकते है 90 minus 27 तो cos 90 minus 27 हो जाएगा sin 27 sin of 27 upon denominator में हमाँ पास sin of 27 यह cancel हुआ तो बचे यहाँ 1 1 का square minus 1 का square 2 का square हुआ 1 यह cancel out होके हो गया 0 next problem number 5 को solve करते है चलिए अब 5 को solve करते है same हमको करना क्या है सिर्फ एक trigonometric ratio का आप change कर दीजे दोने में से किसी एक को change कर लिए हम 35 को लिए सकते है 90 minus 55 तो 10 of 90 minus 55 हो जाएगा cot 55 जो की denominator में cot 55 इससे cancel हो जाएगा okay plus of cot 78 को हम लिए सकते है 90 minus 12 cot 90 minus 12 हो जाएगा 10 12 10 of 12 upon 10 of 12 denominator में उससे वो cancel हो जाएगा minus of 1 यह दोनों हो गए 1 plus cancel हो के 1 minus 1 1 से 1 cancel finally बचा हमारा answer 1 तो इसमें जो इस तरह की सारी problem में बिलकुल बहुत आसान है आपको सिर्फ एक trigonometric functions को change करना है और उसको simple simplify करके final answer बताना है तो I hope बागी कि आप यह next problems आप solve कर सकते हैं Thanks for watching